हेलो एवरीवन तो आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए Black Forest cake की रेसिपी। और क्योंकि आज मेरे हस्बैंड का बर्थडे है तो इसलिए आज मैं बना रही हूँ Black Forest cake. और आप लोग भी मतलब अगर बहुत इजी स्टेप है और बहुत इजी वे में मैंने बताया, अगर आप लोग भी बनाना चाहते हो किसी का, बच्चों का या फिर बड़ों का या फिर आपका खुद का ही बर्थडे है तो आप जो है बहुत ईजिली ये केक घर पे बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम जो है प्री हीट करने के लिए कुकर या फिर पतीली या फिर कढ़ाई को रख देंगे। इसमें मैंने डाला है नमक और इसे जो हमें 10 मिनट के लिए या फिर पाँच या आठ मिनट के लिए प्री हीट करना है। और दूसरी तरफ़ मैंने यहाँ पे ले लिया है बर्तन, इसमें डाला है वन फोर्थ कप मक्खन, एक चौथाई कप पिसी हुई चीनी। इसे जो है हमें अच्छे अच्छे से बीट कर लेना है, यानी बीटर से या फिर चम्मच से अच्छे से इसको जो हमें विस्क कर लेना है, ताकि ये दोनों चीज़ें जो अच्छे से आपस में अच्छा से इसका मिक्सचर तैयार हो जाए। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसको जो है बीट कर लिया है। ये बिल्कुल जो है फ्लफ़ी सा हो जाता है, हल्का सा हो जाता है, आप देख सकते हो। और साथ ही इसमें मैं डालूँगी कंडेंस्ड मिल्क, हाफ कप लिया है मैंने। और अभी हम दोबारा इसको अच्छे से बीटर से इसमें जो है मिक्स कर देंगे, ताकि जो चीज़ें मैंने ऐड की है तीनों, ये एक साथ हो जाए, लम्प्स फ्री होनी चाहिए, गुठलियाँ इसमें नहीं पड़नी चाहिए, तभी हमारा जो केक है अच्छा बनेगा, स्मूथ बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे जो है मैंने अच्छे से इसको बीट कर लिया है। तो अभी मैं इसमें डालूँगी कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट्स, जिसमें मैंने लिया है एक कप मैदा और तीन टेबलस्पून कोको पाउडर, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। साथ ही इसमें जाएगा baking soda one teaspoon, half teaspoon जाएगा बेकिंग पाउडर। और इसे अच्छे से हम छान लेंगे ताकि इसमें जो है गुठलियाँ ना रहे, लम्प्स फ्री हो ये, और सारी जो चीज़ें हैं वो अच्छे से मिल जाए। और इसे अच्छे से विस्कर से हम जो है अच्छे से आपस में इन चीज़ों को मिला लेंगे। और यहाँ पे जो हमें ज़रूरत पड़ेगी, या तो आप गर्म पानी का यूज़ कर ले, थोड़ा सा जो गुनगुना पानी होता है वो, या फिर दूध का। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो है दूध का यूज़ करूँगी ताकि अच्छे से हमारा थिक बैटर केक का तैयार हो जाए। तो यहाँ पे जो दूध मैंने यूज़ किया है वो वन फोर्थ कप जो है यहाँ पे लगा है। और और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अच्छा सा इसका जो है हमें घोल तैयार कर लेना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। और ये मैं डाल रही हूँ वेनिला एसेंस। इसमें, इससे जो है केक में खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये डाला है मैंने half teaspoon sorry one teaspoon और इसे भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कितना मतलब सिल्की सिल्की सा स्मूथ सा बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो ये मैंने यहाँ पे लिया है केक का मोल्ड और इसमें डाला है बटर पेपर मतलब अच्छे से ग्रीस कर लिया है या फिर डस्ट कर लेंगे हम मैदे से। मैंने यहाँ पे बटर पेपर का यूज़ किया है, जिसे मैंने घर पे ही बनाया है। और इसे इसमें हम डाल लेंगे और थोड़ा सा इसको जो है इवन कर लेंगे स्पून से और थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि जो है एयर बबल जो है निकल जाए। और यहाँ पे आपको लग रहा होगा जो ये बटर पेपर है, ये बाहर निकल रहा है तो इसको आप ऊपर से थोड़ा सा जो है, अगर आप मतलब मेरे से थोड़ी सी गलती होगी, ऊपर से कट कर देंगे, ये बाहर नहीं निकलना चाहिए इस तरह से। और इसे किसी चीज़ से ढक देंगे अच्छे से। और इसे कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए हमें बेक करना है। तो मैंने 10 मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे किया है और बाकी जो है इसे लो फ्लेम पे मैंने बेक किया है। तो अभी जो है केक का टाइम हो गया है, यहाँ पे जो है तीस मिनट हो चुके हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है प्रिक करके देखा तो बाहर अच्छे से निकल रहा है मतलब छुरी क्लीन। लेकिन आपको लग रहा होगा केक थोड़ा सा बीच से थोड़ा सा दबा सा है, क्योंकि बच्चों को इतनी जल्दी लगी रहती लगी रहती है कि बीच में केक को मैंने तीन से चार बार मतलब बच्चों ने खुलवा के देखा तो इस वजह से ये ऐसा हो गया। आप लोग जो है बीच में बिल्कुल भी जो है खोल के ना देखें, ये थोड़ा सा बीच से कट करते हुए, ये कट करते हुए थोड़ा सा जो है ऊपर नीचे ये कट हो गया, क्योंकि थोड़ा सा केक जो है ठंडा नहीं हुआ था, ये थोड़ा सा गर्म था। आपको जो है जब बेक हो जाए तो केक को ठंडा होने देना है, तभी आप बीच से जो है इसको, क्योंकि दो लेयर में बनेगा तो मैंने बीच से इसको छुरी की हेल्प से जो है इसके दो पार्ट कर दिए। और यहाँ पे ये शुगर सिरप लिया है, चीनी को घोल लिया था थोड़े से कोसे पानी में, और इसको जो है हम अच्छे से इसमें शुगर सिरप को जो अप्लाई कर लेंगे ताकि जो हमारा केक है काफ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट बने। और ये कुछ चेरीज़ है, ये मार्केट वाली नहीं है, जो ये मतलब फ्रेश चेरीज़ होती है, वो मैंने जो है शुगर सिरप में रख दिया ताकि ये थोड़ी सी स्वीट हो जाए। आप चाहो तो मार्केट वाली यूज़ कर सकते हो। और ये है विप्ड क्रीम तो इसको मैं अप्लाई करूँगी बीच वाली लेयर पे। इसे हमें अच्छे से इवनली जो है स्प्रेड कर लेना है, अच्छे से फैला लें, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा बेकिंग टूल्स नहीं है तो मैंने सिंपल घर की चीज़ों से ही यहाँ पे सब कुछ मतलब केक बनाने का जो अरेंजमेंट किया है। तो इसको जो है इवनली हम स्प्रेड कर लेंगे क्रीम को, विप्ड क्रीम को। और साथ ही बीच में मैं अभी ये टूटी फ्रूटी है रेड वाली, ये बीच में मैं अच्छे से इवनली एक साथ करके इसको अच्छे से फैला लूँगी, डाल लूँगी इस पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है केक का।
और इसके बाद जो है ये दूसरी लेयर है केक की, वो मैं इसके ऊपर रखूँगी। थोड़ा सा टूट गया है पर कोई बात नहीं। और इसके बाद दोबारा जो है शुगर सिरप इस पर जो है स्प्रेड कर दूँगी, फैला लूँगी थोड़ा थोड़ा और फिर दोबारा जो है विप्ड क्रीम को अप्लाई करूँगी। क्रीम को हमें चारों तरफ़ केक को जो है पूरा वाइट मतलब क्रीम से ढक लेना है, अच्छे से अप्लाई कर लेना है। और बाकी जो है थोड़ी सी क्रीम मैं जो है इसमें पाइपिंग बैग में डाल रही हूँ थोड़े से फ्लावर बनाने के लिए ऊपर से। आप चाहो तो जो दूध की थैली होती है उसका भी कोन बना के जो है फ्लावर इस पर बना सकते हो। मेरे पास सिर्फ़ एक ही नोज़ल थी तो मैंने उसी के थ्रू ये फ्लावर वाली नहीं है, कोई दूसरी है, पर इसके थ्रू मैंने जो है फ्लावर बना लिए थे। केक के चारों तरफ़ हम अच्छे से जो है इस तरह से फ्लावर्स बना लेंगे। तो ये देखिए सारे जो फूले मैंने बना लिए चारों तरफ़ केक के। तो अभी हमें जो कोई डार्क चॉकलेट लेनी है, सिंपल चॉकलेट भी ले सकते हो, डेयरी मिल्क होगी। तो मैंने यहाँ पे इसको, इसकी जो हमें शेविंग्स जो थोड़ा सा कद्दूकस टाइप है मोटा मोटा करके करना है। लेकिन यहाँ पे नहीं हो रहा क्योंकि फ्रिज में रखी थी, थोड़ी देर मैं बाहर रहने दूँगी, फिर मैं दोबारा इसकी जो है, इसको इस तरह से जो है हम इस पर फैला लेंगे केक के सेंटर में और साइड साइड में। ये काम जो है ध्यान से करना होता है ताकि जो ये चॉकलेट है अगर बाकी जगह अगर फैल जाए तो सारा केक जो है ब्लैक ब्लैक हो सकता है। इस तरह से हाथों में लेके थोड़ा थोड़ा चॉकलेट को हम साइड साइड में लगा लेंगे।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे जो है केक के साइड में लगा लिया और सेंटर में जो है चॉकलेट को फिल कर लिया। और साथ ही अब हम जो है ये चेरी है, ये फ्रेश चेरीज है जिसे मैंने जो है शुगर सिरप में रखा था। अगर आपको मार्केट में मिलती है जो डिब्बे वाली केन वाली होती है वो मीठी होती है और वो बिल्कुल रेड कलर की होती है, लेकिन ये थोड़ा सा जो है डार्क कलर में है तो एक एक फ्लावर पे मैं जो है इसे रख दूँगी इस तरह से। तो ये देखिए हमारा जो Black Forest cake है बिल्कुल तैयार है। तो इसे मैं दूसरी प्लेट में जो है आराम से जो है रख दूँगी। तो आप देख सकते हो कितना इजी है बनाना Black Forest cake. अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो ये देखिए, और अगर आपको ये केक कैसा लगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.